हेलो बच्चों बच्चों हमने 2.1 के पाँच क्वेश्चन कर लिए थे। अब आए बच्चे हम करेंगे क्वेश्चन नंबर सिक्स। हमारे तीन क्वेश्चन रहते हैं इस एक्सरसाइज के, sixth, seventh and eighth. Question number six में क्या लिखा हुआ है? Salil want to put a picture in a frame. Salil के पास एक फ़ोटो है और एक फ्रेम है। उस फोटो को वो फ्रेम में लगाकर फिट करना चाहता है। <clears throat> अब बच्चे क्या दिया हुआ है? हमें दिया हुआ है पिक्चर की चौड़ाई। The picture is seven and three by five centimetre wide. ये हमें बोला है कि जो फ़ोटो की चौड़ाई है, जो उसका ब्रेथ है, वो कितना है बच्चे? Seven and three by five. और बच्चे हमसे लिखा हुआ है कि to fit in the frame, frame में फिट होने के लिए the picture can not be more than seven and three by ten centimetre wide. इसका मीनिंग ये है कि जो हमारे पास फ्रेम है, हमारे पास मतलब सलील के पास, जो सलील के पास फ्रेम है, उस फ्रेम में हम इससे ज़्यादा seven and three by ten इससे ज़्यादा सेंटीमीटर का फ़ोटो नहीं लगा सकते, यानी मैक्सिमम मैक्सिमम इतना ही लगा सकते हैं, इतने ही चौड़ाई का, इतने ही आ, मतलब बच्चे ब्रेथ का, ब्रेथ का हम फ़ोटो उसके अंदर लगा सकते हैं। इससे ज़्यादा हुआ तो फ़ोटो फिट नहीं आएगा। मेरी बात समझे? तो हमसे पूछा हुआ है आगे, how much should the picture be trimmed. तो उस फोटो को कितना ट्रिम करना होगा, कितना काटना होगा। इसका मीनिंग क्या है? इसका मीनिंग ये है कि जो फोटो की हमारे पास चौड़ाई है ये ज़्यादा हो गई है। क्या हो गई है? ज़्यादा हो गई है। और जिसमें हमें इसको लगाना है, जिस फ्रेम में हमें इसको लगाना है, वो कम साइज का हो गया है। इसका मतलब हमें फ़ोटो को काटना होगा, तब जाके वो फिट होगा। तो वही पूछा हुआ है, how much should be picture the picture be trimmed. तो फ़ोटो को कितना काटना होगा, कितना ट्रिम करना होगा, यानी काटना होगा कि वो फ्रेम में अच्छे से फिट हो जाए। आओ बच्चे इसको एक आसान से एग्जाम्पल से समझाऊंगा। पहले एग्जाम्पल समझाने के बाद फिर मैं आपको करवाऊंगा इस क्वेश्चन को। आओ देखते हैं। आप ऐसे समझो, आपके पास बच्चे एक पेन है जिससे आप लिखते हो, एक कलम है, एक पेन है। क्या बच्चे? एक पेन है। ये जो पेन की लंबाई है ये है बच्चे टेन सेंटीमीटर। क्या है? टेन सेंटीमीटर। ये पेन की लंबाई है टेन सेंटीमीटर।
तो ऑब्वियस सी बात है, जो इसके अंदर, जो इसके अंदर रिफल होगी, क्या होगी? रिफल, रिफिल होती है ना, रिफिल। तो रिफिल भी क्या होगी बच्चे? ऑलमोस्ट टेन सेंटीमीटर के करीब होगी, यानी इसकी जो रिफिल है वो भी टेन सेंटीमीटर के आसपास है, बिल्कुल उसके जैसा। जितनी लंबाई पेन की होती है उतनी लंबाई रिफिल की होती है, ठीक है बच्चे, ऑलमोस्ट उसके जैसी होती है। अब बच्चे मेरी बात सुनो, आपकी जो पेन की रिफिल है वो दस सेंटीमीटर की है और पेन भी आपका दस सेंटीमीटर, यानी कहने का मतलब ये है कि इस पेन के अंदर दस सेंटीमीटर का रिफिल जा सकता है। अब एक टाइम ऐसा आया कि लिखते लिखते इंक ख़त्म हो गया, रिफिल ख़त्म ख़त्म हो गई। आप गए मार्केट में, आपने मार्केट से लाए रिफिल खरीद कर, दुकानदार से बोलकर कि मुझको इस पेन के लिए रिफिल चाहिए, लेकिन दुकानदार के पास उस पेन का रिफिल नहीं था। उसने आपको बेवकूफ़, बेवकूफ़ तो क्या कहूँगा, उसने वैसे ही बकाकर आपको दूसरे पेन का रिफिल दे दिया। आप घर पे ले आए, जब घर पे लाकर आपने उस पेन में उस रिफिल को डाला, देखा कि वो रिफिल बड़ी है और वो ट्वेल्व सेंटीमीटर की है। आपने नाप के देखा कि वो बारह सेंटीमीटर की रिफिल है, बारह सेंटीमीटर की रिफिल है। क्या वो रिफिल इस पेन में जाएगा? नहीं जाएगा। क्यों? क्योंकि बारह सेंटीमीटर है और पेन कितने सेंटीमीटर का है? दस सेंटीमीटर का। तो आप कहोगे कि सर हमें अब इस रिफिल को काटना होगा, चाकू से या, अ, सीजर से, कैंची से इसको काटना होगा। तो मैं पूछूँगा बच्चे कितना सेंटीमीटर आप काटोगे? आप कहोगे सर टू सेंटीमीटर। क्यों? बारह, दस सेंटीमीटर तो जा सकता है, आप गलती से ले आए बारह सेंटीमीटर, यानी बारह में से दस को माइनस करोगे क्या बचेगा? टू। तो टू सेंटीमीटर आपको हिस्सा काटना होगा, तब जाके उस पेन में वो रिफिल सेट होगी। ऐसे ही, ऐसे ही सेम क्वेश्चन है बच्चा, बिल्कुल सेम क्वेश्चन है, बस यहाँ पे रिफिल की जगह, जगह पे फ़ोटो समझ लो और पेन की जगह पे आप एक फ्रेम, अ, फ्रेम समझ लो, तब जाके आपका क्वेश्चन बिल्कुल आसानी से हो जाएगा। मैं आपको बस हिंट दूँगा, लेकिन क्वेश्चन करोगे खुद से। अब मेरी बात सुनो, आप लिखोगे कैसे वो देख लो। आप लिखोगे the breadth of, the breadth of picture is seven and three by five. ये आपके बच्चे पिक्चर की विदनेस यानी ब्रेथ हो गई, ठीक है। अब सुनो, फिर लिखोगे the, the breadth of frame, the breadth of frame seven and three by ten. ये फ्रेम की चौड़ाई है, फ्रेम की ब्रेथ है, यानी फ्रेम की जो चौड़ाई है वो फोटो के चौड़ाई से कम है, तभी तो फोटो को हमें काटना पड़ रहा है सेट करने के लिए, ठीक है बच्चे। अब सुनो, ये हमने कर दिया। नीचे लिखोगे आप ट्रिम्ड पोर्शन, क्या लिखोगे? Trimmed portion of picture, trimmed portion of picture is equal to, बड़े में से छोटे को माइनस कर दो। बड़ा कौन है? बड़ा फोटो की साइज है, तभी तो फिट नहीं हो रहा है। छोटा कौन है? फ्रेम की साइज, तो minus seven and three by ten. ये आपका बच्चे क्वेश्चन इस प्रकार जो भी आपका आंसर होगा उस, उस उसके आगे सेंटीमीटर लगा के वही आपका आंसर हो जाएगा बिल्कुल। यानी उतना हिस्सा हमें ट्रिम करना होगा, उतना हिस्सा हमें ट्रिम करना होगा उतने पोर्शन को। अब कैसे करेंगे इसको सॉल्व, ये आप खुद से करेंगे, इसके आगे मैं कुछ नहीं करवाऊंगा। क्यों? आपको मिक्स फ्रैक्शन में दिया हुआ है, आपको पहले फ्रैक्शन में कन्वर्ट करना है, ठीक है। फिर आपको उसके बाद फाइव और टेन का एलसीएम लेना है। ये आप खुद से करेंगे क्योंकि हमने फर्स्ट क्वेश्चन में यही करने के लिए प्रैक्टिस किया था कि ऐसे कैलकुलेशन को कैसे किया जाए, उसके लिए हमें फर्स्ट क्वेश्चन में प्रैक्टिस करवा दिया गया है। तो आपको यदि फर्स्ट क्वेश्चन के सारे पार्ट्स आते हैं तो ये आप खुद से सॉल्व कर लेंगे आसानी से, नहीं आता है मुझसे पूछ लेना। अब आओ बच्चे क्वेश्चन नंबर हम करेंगे सेवन। क्वेश्चन नंबर सेवन में क्या लिखा हुआ है? Ritu ate, Ritu ate three by five part of an apple. रुको बच्चे अभी रुको, हाँ, Ritu ate three by five part of an apple. सेब, एक सेब है, उसके पास एक सेब है। रितु ने क्या किया, इस सेब का थ्री बाई फाइव हिस्सा खा लिया। कहते हैं ना कि हमने आधा सेब खा लिया, वो कितना है? आधा का मीनिंग एक बटा दो, एक बटा दो। ऐसे ही बच्चे जैसे मान लो आप इसका आधा हिस्सा खा लोगे, इसको क्या कहूँगा मैं? इसको कहूँगा कि आपने इसका एक बटा दो यानी हाफ पार्ट खा लिया है। ऐसे ही रितु ने इसका थ्री बाई फाइव पार्ट, इसका थ्री बाई फाइव पार्ट खा लिया है, three by five part. And the remaining part, जो इसका रिमेनिंग एप्पल बच गया, and the remaining apple was eaten by her brother Somu. उसके भाई का नाम है सोमू। सोमी, सोमू ने बचा हुआ सेब खाया। तीन बटे पाँच तो खाया रितु ने और बचा हुआ हिस्सा सोमू ने खाया। How much part of the apple apple did Somu eat? तो सोमू ने कितना पार्ट खाया, कितना पार्ट खाया, ये हमसे पूछा हुआ है। पहले इस क्वेश्चन को करेंगे फिर आगे का लाइन में पढ़ूंगा। आओ करते हैं बच्चे, देखो आप लिखोगे कैसे, नोटबुक में कैसे लिखोगे वो मैं लिखूंगा नहीं, मैं बस बोलूँगा। आप लिखोगे रितु एट, इस लाइन को लिखोगे Ritu ate three by five part of an apple, ठीक है, लिख दिया।
उसके नीचे लिखोगे then then Somu eat, Somu ate apple, Somu ate apple is equal to आप लिखोगे one minus three by five. हमने वन क्यों लिया? देखो बच्चे, हमने पूरा एक सेव लिया है। कितना सेव है? सेव की नंबर क्या है, सेव की संख्या क्या है? देखो यहाँ पर लिखा हुआ है एन एप्पल, एन का मीनिंग एक, एक एप्पल है। एक एप्पल में से हमने एक लिया, एक एप्पल में से आपने इतना हिस्सा खा लिया तो कितना बचेगा? हम माइनस करेंगे। अब मेरी बात सुनो, एग्जाम्पल दे रहा हूँ आपको। आपके पास दस टॉफ़ी है, दस टॉफ़ी है, आपने दस टॉफ़ी में से तीन टॉफ़ी खा लिया, क्या बचेगा? आप कहोगे सर सेवन टॉफ़ी बच गया। ऐसे ही आपके पास एक एप्पल है, ओनली एक एप्पल है, एक सेव है, आपने एक सेव में से इतना हिस्सा खा लिया, कितना बचेगा? आप माइनस करोगे तो आओ माइनस करते हैं। मैंने आपको सिखा रखा है कि यहाँ पे आप एलसीएम लोगे, वन के नीचे कुछ नहीं है तो वन मान लो, आप एलसीएम ले सकते हो, लेकिन हम ऐसा नहीं करेंगे, हम करेंगे शॉर्टकट। आपको शॉर्टकट नहीं आ रहा है समझ में तो आप एलसीएम लेकर माइनस कर लेना इसको, आपको मैंने सिखा रखा है। जब इस प्रकार के क्वेश्चन हो तो आप डायरेक्ट डिनोमिनेटर वाले हिस्से को, जो बिना डिनोमिनेटर का है, हालाँकि बिना डिनोमिनेटर का कोई नहीं होता, उसके नीचे वन हो सकता, होता ही होता है, लेकिन हम यहाँ पे बस बोल रहा हूँ मैं आपको समझाने के लिए। फाइव वन जा फाइव, मैंने आपको अच्छे से करवाया क्वेश्चन नंबर वन में, जब मैं आपको पिछले वीडियो में समझा रहा था, तो बच्चे वहाँ से आप इसको समझ सकते हैं। फाइव वन जा फाइव, अब इसको डायरेक्ट फाइव में से थ्री को माइनस कर दो, क्या आएगा? टू आएगा, तो टू बाई फाइव, यानी बच्चे टू बाई फाइव जो पार्ट है, जो हिस्सा है, वो सोमू ने खाया। किसने खाया? सोमू ने खाया। तो आप इसको लिखोगे देयरफॉर, देयरफॉर ऐसे लिखकर, देयरफॉर तीन डॉट देकर, therefore Somu eaten two by five, Somu ate, sorry बच्चे ate, A T E, Somu ate two by five part of an apple, इतना हिस्सा वो एप्पल का खाता है। ठीक है, अब बच्चे मेरी बात सुनो, यानी हमने यहाँ से समझ लिया कि जो रितु है, जो रितु है उसने खाया तीन बटे पाँच हिस्सा सेव का, और जो सोमू है उसने खाया दो बटा पाँच हिस्सा। ठीक है बच्चे, अब सुनो, Who had the larger share, किस बच्चे ने, किस बच्चे ने ज़्यादा हिस्सा खाया, रितु ने या सोमू ने? तो बच्चे जब भी मैं आपको समझाया था कि फ्रैक्शन में हमें ये निकालना हो कि कौन सी वैल्यू ज़्यादा है कौन सी वैल्यू कम है, तो उसके लिए हम डिनोमिनेटर को सेम करते हैं एलसीएम लेकर। लेकिन यहाँ पे तो ऑलरेडी जो डिनोमिनेटर है वो क्या है, सेम है, तो यहाँ पे ऐसा करने की ज़रूरत नहीं है। तब आप ये देखोगे कि न्यूमिनेटर किसका बड़ा है, तो न्यूमिनेटर बच्चा तीन यहाँ पे इसका ज़्यादा है, यानी रितु ने ज़्यादा हिस्सा खाया और सोमू ने कम हिस्सा खाया। तो आप लिखोगे, यहाँ पे लिखोगे इसके लिए क्वेश्चन के लिए आप लिखोगे Ritu, Ritu had the larger share, Ritu ने ज़्यादा हिस्सा लिया, रिजू, रितु ने ज़्यादा हिस्सा लिया सेव का, ये हमने यहाँ पे लिख दिया। अब सुनो, अब हमसे पूछा हुआ है, रुको, रितु ने कितना खाया था बच्चे, तीन बटे पाँच, और सोमू ने दो बटे पाँच। अब हमसे पूछा हुआ है by how, by how much, कितना ज़्यादा खाया, कितना ज़्यादा खाया, रितु ने सोमू से कितना ज़्यादा हिस्सा खाया। तो यानी मैं आपसे कहता हूँ, अब मेरी बात सुनो, दो बच्चे हैं मान लो, राम है श्याम है। मैं इस एग्जाम्पल से हट के मैं आपको एग्जाम्पल दे रहा हूँ ताकि आपको आसानी से समझ में आ जाए। राम है श्याम है, राम ने चार सेव खाया, राम ने चार सेव खाया और श्याम ने तीन सेव खाया। मैं आपसे पूछ रहा हूँ राम ने ज़्यादा खाया, राम ने ज़्यादा खाया, तो इतना मैं आपसे पूछ रहा हूँ कि राम ने श्याम के मुकाबले कितना सेव फालतू खाए, कितना सेव फालतू यानी कितना सेव एक्स्ट्रा खाए। आप कहोगे सर एक, एक ज़्यादा खाया। क्या किया आपने, आपने बड़े में से छोटे को माइनस किया। ऐसे ही यहाँ पे बड़ा कौन है, तीन बटा पाँच जो कि रितु ने खाया, छोटा कौन है, दो बटा पाँच जो कि सोमू ने खाया। आपसे पूछा हुआ है किसने सबसे ज़्यादा खाया, आपने कहा रितु ने खाया। फिर आपने आपसे पूछा है कितना ज़्यादा, तो तीन बटे पाँच में से दो बटे पाँच को माइनस कर दो, तो बच्चे तीन में से रुको, तीन बटे पाँच में से दो बटे पाँच को माइनस कर दो, आप बताओ तीन में से दो गया एक, एक बटा पाँच। ठीक है, मैंने डायरेक्ट ऊपर ऊपर वाले को माइनस कर दिया। क्यों? क्योंकि हमने ये देखा कि नीचे नंबर सेम है, डिनोमिनेटर जब डिनोमिनेटर जब सेम होता है तो हम एलसीएम लेने की ज़रूरत नहीं होती, हम डायरेक्ट ऊपर वाले को माइनस कर देते हैं। तो आपका आंसर आएगा वन बाई फाइव। यहाँ पे बच्चे हमसे टोटल एक ही क्वेश्चन में तीन क्वेश्चन पूछा हुआ है। पहला पार्ट क्या है? पहला पार्ट ये है कि, अ, सोमू ने कितना खाया, दूसरा पार्ट ये है कि, अ, किसने ज़्यादा खाया, तीसरा पार्ट ये है कितना, कितना ज़्यादा खाया। तो तीन पार्टों के हमने आंसर आपको समझा दिया। क्वेश्चन नंबर एट पे आ जाओ, जो कि काफ़ी अच्छा क्वेश्चन ये भी है। Michael, Michael finish colouring a picture. Michael एक फ़ोटो को, एक पिक्चर को रंग भर रहा है, कलरिंग कर रहा है। तो कलरिंग जो कर रहा है बच्चे, Michael finish colouring a picture in seven by twelve hour, सात बटे बारह, सात बटे सात बटा बारह घंटे में उस फोटो को कलर कर रहा है, रंग भर रहा है इतने टाइम में।
Vaibhav finish colouring the same picture, same photo को वैभव भी कलरिंग कर रहा है और उसको फिनिश करता है कितने टाइम में? तीन बटा चार घंटे में, तीन बटे चार घंटे में, three by four hour. Who worked longer, किसने ज़्यादा लंबे समय तक काम किया? हमसे ये नहीं पूछा हुआ है कितने किसने कितने फास्ट काम किया, किसने फास्ट काम किया, ये नहीं पूछा हुआ है। हमसे ये पूछा हुआ है किसने ज़्यादा लंबा समय किया काम किया है, किसने ज़्यादा लंबे समय काम किया है। ठीक है, पहला क्वेश्चन। दूसरा क्वेश्चन क्या है? By what fraction was it longer, और कितना ज़्यादा काम किया है। आओ करते बच्चे, आओ करते हैं इस क्वेश्चन को। माइकल ने जो टाइम लिया फिनिश करने में वो लिया सात बटे बारह, यानी सेवन बाई ट्वेल्व। और बच्चे जो वैभव ने टाइम लिया वो लिया थ्री बाई फोर आवर। हमें ये चेक करना है किसने ज़्यादा टाइम लिया, किसने ज़्यादा टाइम, सॉरी हाँ, किसने हु वर्क लॉन्गर, किसने ज़्यादा टाइम लिया, किसने लेट काम किया। तो बच्चे आओ करते हैं। <clears throat> तो बच्चे इसके लिए हमें ये पता होना चाहिए इसमें से कौन सी वैल्यू ज़्यादा है, कौन सी वैल्यू ज़्यादा है, सात बटा बारह ज़्यादा है या तीन बटा चार ज़्यादा है। जौन सी वैल्यू ज़्यादा होगी वो आदमी उतना ही ज़्यादा टाइम लेगा, ठीक है ना। तो बच्चे मैंने आपको इस क्वेश्चन करवाने के लिए, इसमें कंपेयर करवाने के लिए एक तरीका बताया था। जब भी हम फ्रैक्शन में तुलना करते हैं कि कौन सी वैल्यू बड़ी है कौन सी वैल्यू छोटी है, उसके लिए सबसे पहला काम हमारा ये है कि हम डिनोमिनेटर को सेम करते हैं, नीचे वाले पोर्शन को सेम करते हैं। इसके नीचे बारह है, इसके नीचे चार है, सेम कैसे करेंगे? एलसीएम लेकर। तो बारह और चार का एलसीएम बारह ही होगा। आप कहोगे सर बारह और चार का एलसीएम बारह ही होगा, क्यों? क्योंकि फोर के टेबल में बारह आता है, तब हमें प्राइम फैक्टराइजेशन करने की ज़रूरत नहीं है। फिर भी आपको नहीं आया समझ में, आप इस प्रकार फोर एंड ट्वेल्व का एलसीएम निकाल सकते हैं, जैसे आप बचपन से निकालते आ रहे हो, तो ट्वेल्व ही आएगा। क्या आएगा बच्चे? ट्वेल्व ही आएगा। अब बताओ, यानी हमें डिनोमिनेटर क्या करना होगा? ट्वेल्व करना होगा। इसका तो ऑलरेडी, इसका तो पहले से ट्वेल्व है, ऑलरेडी ट्वेल्व है, क्या इसको करने की ज़रूरत है? नहीं है। इसमें बच्चे बारह नहीं है डिनोमिनेटर, आओ इसको करते हैं थ्री बाई ट्वेल्व। मैं फोर में क्या मल्टीप्लाई करूँ कि ट्वेल्व आए? जिन बच्चों को नहीं आ रहा है समझ में, वो बच्चे कृपया जो आपका क्वेश्चन नंबर टू है जिसमें हमें असेंडिंग ऑर्डर में अरेंज करना है, पहले वो समझें। वो आपको आ गया समझ में, किसी भी प्रकार की डाउट नहीं होगी, नहीं तो ऐसे ही आप सुनते रहोगे वीडियो को, कोई फ़ायदा नहीं है। और जिन जिसने अच्छे से समझा है उसको एक परसेंट भी डाउट नहीं होगा मैं क्या बोल रहा हूँ।
तो बच्चे मेरी बात सुनो, मैं फोर में क्या मल्टीप्लाई करूँ कि ट्वेल्व आ जाए नीचे, नीचे ट्वेल्व आ जाए, आप कहोगे सर थ्री, और जिस नंबर से हम नीचे करते हैं उसी नंबर से ऊपर भी करते हैं, थ्री से, थ्री थ्री जा नाइन, यानी बच्चे जो आपका ये थ्री बाई फोर है, थ्री बाई जो आपका थ्री बाई फोर है, मैं इसको नाइन बाई ट्वेल्व लिख सकता हूँ। कैसे किया मैंने, मैंने ऊपर भी तीन से गुना कर दिया और नीचे भी तीन से गुना कर दिया, तब जाके ये फोर थ्री जा ट्वेल्व बना और थ्री थ्री जा नाइन बना। अब देखो दोनों का एलसीएम सेम आ गया, सॉरी दोनों का डिनोमिनेटर सेम आ गया, बिल्कुल सेम आ गया। अब किसको किसको तुलना करते हैं, अब हम करते हैं न्यूमिनेटर को कंपेयर। देखो सेवन ज़्यादा बड़ा है या नाइन ज़्यादा बड़ा है, आप कहोगे नाइन बड़ा है, तो आप कहोगे बच्चे कि नाइन बाई ट्वेल्व यानी इतना टाइम जो लेगा वो आदमी, वो बंदा ज़्यादा लंबा समय काम करेगा। तो नाइन बाई ट्वेल्व यानी थ्री बाई फोर की बात हो रही है। बताओ थ्री बाई फोर किसने लिया, थ्री बाई फोर लिया वैभव ने। किसने लिया बच्चे, वैभव ने। तो आप लिखोगे Vaibhav work longer, Vaibhav worked longer, यानी वैभव इसका आंसर होगा। क्या आंसर होगा, वैभव। वैभव ने ज़्यादा लंबा समय लिया। By what fraction was it longer, और कितना ज़्यादा लिया और कितना ज़्यादा समय लिया, किसके मुकाबले, <coughs> इसके क्या नाम है, माइकल के मुकाबले। तो बच्चे मेरी बात सुनो, माइकल ने कम समय लिया, सेवन बाई ट्वेल्व लिया, सेवन बाई ट्वेल्व, और वैभव ने three by four, three by four मतलब इसको हमने हमने क्या लिखा था, nine by twelve, nine by twelve. अब हमसे पूछा हुआ है किसने, सॉरी वैभव ने, वैभव ने माइकल के मुकाबले कितना लंबा समय लिया, तो हम बड़े में से छोटे को माइनस कर देंगे, वैभव के टाइम में से माइकल के टाइम को माइनस कर देंगे, तो nine by twelve minus seven by twelve क्या आएगा, नौ में से सात गया दो, टू बाई ट्वेल्व, इसको काट दो वन बाई सिक्स, यानी वन बाई सिक्स हिस्सा जो है वैभव ने ज़्यादा टाइम लेगा, इतना घंटा, वन बाई सिक्स आवर। तो बच्चे यहाँ पे आपका क्वेश्चन कंप्लीट होता है। मुझको पता है क्वेश्चन नंबर एट में एंड क्वेश्चन नंबर सेवन में बच्चों को प्रॉब्लम हो सकती है लिखने में। जिन बच्चों को प्रॉब्लम होगी लिखने में कि सर हमें समझ में तो आ गया लेकिन नोटबुक पे कैसे लिखें, वो भी मैं, मुझको करना मैसेज, मैं आपको लिख कर सेंड कर दूंगा। और जो बच्चे खुद से करेंगे, हालांकि मैंने बताया भी है आपको कैसे लिखना है, तो बच्चे मेरी बात सुन के जो लिख लेंगे बहुत ही अच्छी बात है, तो मुझको वो भी चेक करवाएंगे। खैर टू पॉइंट वन आपका कंप्लीट हो चुका है। अब बच्चे हम कल से करेंगे टू पॉइंट टू।